हतियार के बल फाइनेंस कर्मी से अपराधियों ने बाइक व एक लाख रुपया नगदी लुटा अपराधी एक बाइक पर तीन की संख्या में थे सवार सारण जिले के अमनौर थानाक शेत्र के अमनौर कल्यान पंचायत स्थित सहाधी नहर मार के पुलिया के पास एक फाइनेंस कर्मी से अपराधियों ने हतियार के बल बाइक समेट नगदी लुटा घटना मंगलवार की संध्या की है पीरित ब्यक्ति सोनपुर थानाक शेत्र के सबल पुर्दियारा निवासी उपेंदर राय के पुत्र पिंटु कुमार बताया जाता है युवक भारत फाइनेंसर कंपनी के कर्मी है मकेर के नंदन कैतुका गाउं से पैसा वसूली कर बड़ी नहर मार्ग से कार्याले लौट रहा था सहादी नहर मार्ग के पुलिया के निकट पूर्द से घात लगाया अपराधियों ने आगे से घेर लिया हत्यार के भय दिखा बाइक लूटकर मकेर की तरफ फरार हो गए पीरित कर्मी ने शोर मचाया आवाज को सुन आसपास के लोग जुटे तब तक अपराधी फरार हो चुके थे कर्मी ने बताया कि बाइक में एक लाख रुपया रखा था अपराधी एक बाइक पर तीम की संख्या में सवार थे घटना को सुन था नाध्यक शमरेंद्र कुमार पुलिस बल के साथ पहुँच संग्यान में जुट गए D11 TV के लिए भेलदी से मृत्यून जय तिवारी की रिपोर्ट हुँ झिए को!!